Hello friends, welcome to you all in our kitchen at enhance different skills. आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल परफेक्ट ये डोसा एंड सांभर की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बाज़ार से भी crispy and tasty dosa and sambar घर पे आप बना सकते हो। बट कुछ टिप्स को आप फॉलो करें तो ये बनाना बिल्कुल ही सिंपल एंड इजी है। देखिए एकदम टेस्टी एंड क्रंची ये डोसा और उसके साथ ये गर्मा गर्म सांभर जब आप सर्व करेंगे और उसके साथ ही ये चटनी, तो खाने में तो मज़ा ही आ जाएगा। और वो भी देखिए एकदम टेस्टी एंड गर्मा गर्म सांभर, बाज़ार से भी ये अच्छा सांभर घर पे आप तैयार कर सकते हैं और डोसा भी उतना ही लाजवाब रहेगा अगर आप कुछ टिप्स को फॉलो करें। ये बनाना इजी है। तो देखते हैं कि ये टेस्टी सांभर एंड डोसे का जो पेयर है वो घर पे आप कैसे बना सकते हो। ओके then now let's start. इसके लिए मैंने ये घर पे जो रेगुलर चावल यूज़ करते हैं ना खाने के लिए, वो मैंने लिया है और एक कप, और उसी कप से मैंने वन थर्ड यहाँ पे उड़द का दाल लिया है। यानी एक कप अगर चावल ले रहे हैं तो वन थर्ड उड़द का दाल होना चाहिए। ये रेशियो एकदम बिल्कुल परफेक्ट है डोसे को क्रंची बनाने के लिए। और इसके साथ ही आधा चम्मच चला जाएगा मेथी दाना। मेथी दाना आपके डोसे को क्रिस्पी तो बनाता ही है और ये थोड़ा सा डाइजेस्ट होने में भी हेल्प करता है। उड़द अगर आप मिक्स करते हैं ना तो थोड़ा सा डाइजेशन में प्रॉब्लम होता है, तो आप मेथी दाना ज़रूर डालें, क्रिस्पी भी होगा। और अच्छे से मिक्स करके तीन से चार घंटे तक इसे फूलने दे, पानी में भिगो कर छोड़ दो और इसके बाद इसे फाइन ग्राइंड कर लें, है ना। देखिए मैंने इस तरह से इसका पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल इस तरह से। देखिए पेस्ट एकदम ना ज़्यादा ये रनिंग वे में है और ना ही ज़्यादा टाइट है। अब यहाँ पे मैंने टेस्ट के अनुसार हल्का सा नमक डाल लिया है और इसको फर्मेंट करने के लिए, ताकि अगर आपके पास टाइम नहीं तो थोड़ा सा इमली डाल दें, है ना। बाज़ार वाले डोसे में थोड़ा सा जो खट्टापन आता है ना, ये इससे इमली डालने से बहुत ही जल्दी आ जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसे दो से तीन घंटे, अगर गर्मी का दिन है तो दो से तीन घंटे में ये फर्मेंट हो जाता है और ठंड के मौसम में चार से पाँच घंटा लग जाता है। बट इमली के कारण बहुत ही जल्दी फर्मेंटेशन का प्रोसेस होता है। देखिए ये बिल्कुल फर्मेंट हो गया है। इसमें से जो स्मेल है ना, जैसे डोसे के बैटर से आना चाहिए, इमली के कारण बहुत ही जल्दी ये फर्मेंट हो गया है। बहुत ही अच्छा स्मेल आ रहा है। अब इसको मैं साइड में रखते हुए कुछ वेजिटेबल्स मैंने कट करके रखा है।
मैंने यहाँ पे कद्दू, बैंगन और carrot और दो हरी मिर्ची कट करके रखा है। आप चाहे तो बीन्स या अदर वेजिटेबल्स जो आपको पसंद हो उसे आप यूज़ कर सकते हैं। और सांभर बनाने के लिए मैंने ये रहड़ का दाल लिया है है ना। इसको अच्छे से वॉश करके साइड में रख दे रही हूँ। रहड़ के दाल में सांभर बहुत ही टेस्टी बनता है, तो आप रहड़ का दाल ही यूज़ करें। इधर मैंने कुकर को गर्म करके इसमें दो चम्मच के करीब ये सरसों का तेल यूज़ किया है। सरसों के तेल में सांभर अच्छा बनता है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। ये चला गया राई, और ये जब तड़कने लगे तो ये दो सूखी लाल मिर्च और ये हींग जो कि फ्लेवर को इन्हांस करेगा। इसके साथ ही एक बारीक कटा हुआ ये प्याज और जो सांभर की जान है वो है कड़ी पत्ता, फ्रेश कड़ी पत्ता है, उसे मैं डाल ले रही हूँ और इसको थोड़ा सा भून लेती हूँ, बस हल्का सा, ज़्यादा नहीं। इसका जो है फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है कड़ी पत्ता का।
यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और जो सारे वेजिटेबल्स कट करके रखे थे उसे मिक्स कर ले रही हूँ। ये बहुत ही सिंपल एंड इजी वे है सांभर बनाने का, एकदम बिल्कुल यम्मी एंड टेस्टी सांभर ये बनकर तैयार हो जाएगा। और ये हल्का सा भूंज लेते हैं, है ना। और इस जब ये हल्का सा भुन जाए तो ये चला गया जो मैंने अरहर दाल का जो सोख करके रखा हुआ था ना धोकर वो, और इसको भी थोड़ा सा साथ में भून लें।
इस तरह से।
अगर हो सके तो अरहर के दाल को आप रोस्ट भी कर सकते पहले से, बट it's okay, मैंने ऐसे ही बना दिया है। और थोड़ा सा भूनने के बाद अब इसमें चला जाएगा ये sambhar masala, लगभग दो से ढाई चम्मच आप sambhar masala और ये थोड़ा सा धनिया पाउडर, ये लाल मिर्च पाउडर और ये नमक टेस्ट के अनुसार, ये सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, है ना। और मिक्स करने के बाद इसका जो है सांभर में जब आप मिक्स करेंगे तो ये सारे मसाले का जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा हो आता है। देखिए ये भुन चुका है, ज़्यादा नहीं, तीन से चार मिनट में ये भुन कर तैयार हो जाता है। यहाँ पे अब मैं इमली का पल्प यूज़ कर रही हूँ, जो कि सांभर के लिए बहुत ही ज़रूरी है इमली। तो इमली का पल्प मैंने दो चम्मच डाला, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। और ये अब चला गया पानी। पानी के क्वांटिटी आप सांभर का जितना थिकनेस रखना चाहते हो उसके अनुसार डाल लें। और यहाँ पे तीन से चार सीटी लगने दें या फिर दाल गलने तक। और तब तक मैं इधर जो है डोसे की फिलिंग्स के लिए मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच के करीब सरसों का तेल और ये चला गया राई। सरसों के तेल में ज़्यादा बेटर होता है। और ये हरी मिर्च, कड़ी पत्ता जो कि बहुत ज़रूरी है, और ये एक बारीक कटा हुआ प्याज है। अब प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने देते हैं और जब ये सॉफ्ट हो जाए तो यहाँ पे मैं डालूँगी मूंगफली। अगर आपको मूंगफली पसंद है तो आप ज़रूर डालें, क्योंकि इससे जो है फिलिंग्स में बहुत ही अच्छा फ्लेवर एंड टेस्ट आ जाता है। और इसके साथ ही ये चला गया हरा मटर। ये दोनों आप ज़रूर है, ऑप्शनल है, वैसे आप डालना चाहें तो डालें। ये दो चम्मच के करीब sambhar masala, ये हल्दी पाउडर ज़रा सा, और इसके साथ ही लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अनुसार, क्योंकि हरी मिर्च भी मैंने यूज़ किया हुआ। बस एक मिनट भूनने के बाद अब मेरा ये चला गया, मैंने मैश करके इस तरह से आलू रखा था, फुल्ली मैश एकदम बिल्कुल नहीं करना है। और ये नमक टेस्ट के अनुसार अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ रहा है कड़ी पत्ता एंड सांभर मसाले का। ये बिल्कुल एकदम टेस्टी टेस्टी फिलिंग्स डोसे का कंप्लीट है। अब इसमें चला जाएगा लास्ट में ये थोड़ा सा इमली का जो पानी है, इमली का पल्प, वो मैंने डाल दिया है क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है। ये फ्रेश धनिया पत्ती है
अब इसे ठंडा होने देते हैं। ये बहुत ही टेस्टी एंड यमी आपका फिलिंग्स तैयार हो चुका है। इधर अब देख लेते हैं कि सांभर का क्या कंडीशन वाह दैट्स वेरी नाइस, एकदम टेस्टी टेस्टी इसमें से एकदम स्मेल आ रहा है। देखिए आपको जितना थिकनेस चाहिए उसके अनुसार थोड़ा सा अगर मैश करना चाहे तो आप वेजिटेबल्स को मैश कर ले इस तरह से। और अगर सांभर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो इसमें गर्म पानी करके डाल सकते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट है, ठंडा होने पे थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा, है ना। अब थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ती डालकर इसको अब साइड में रख देते हैं। तब तक अब चलते हैं डोसा की तैयारी करने। ये डोसा का जो बैटर है बिल्कुल एकदम परफेक्ट इसी थिकनेस का मुझे चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला है, बिल्कुल परफेक्ट है।
ये
अब डोसा बनाने के लिए तवे को बिल्कुल हाई फ्लेम पे गर्म करते हुए थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और ये मैंने कद्दू के पीछे वाले पोर्शन को एक फॉक में लगा के इस तरह से ऑयल को स्प्रेड करने के लिए यूज़ किया है। और यहाँ पे अभी हाई फ्लेम ही है, है ना। आप टेम्परेचर अच्छे से मेंटेन करके बनाएंगे डोसा बहुत ही अच्छा बनेगा।
अब
चूँकि तवे का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है तो इसको मेंटेन करने के लिए यानी कम करने के लिए पानी का जो है छींटा डालेंगे और एक कॉटन के हेल्प से उसको पोंछेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल भी जो है तवे से निकल जाए। अब यहाँ पे कलची के हेल्प से एक कलछिल जो है मैंने डाला है उसका बैटर डोसे का और एकदम राउंड राउंड करते हुए फैला लेना है हल्के हाथों से। देखिए इसमें जो है छोटे छोटे जो छेद दिख रहे हैं यानी आपका डोसा बिल्कुल परफेक्ट है। थोड़ा सा क्रंची बनाने के लिए ऊपर से ऑयल भी हल्का सा डाल देना। वाह देखिए बिल्कुल परफेक्ट। जब थोड़ा सा कलर नीचे से चेंज हो जाए तो अब जो मैंने फिलिंग्स तैयार करके रखा था ना, उस जितने क्वांटिटी में आपको डालना है उसके अनुसार आप फिल कर लें। ये थोड़ा सा ऊपर से चला गया पनीर और इसके साथ ही और टेस्टी बनाने के लिए प्याज चला गया और ये धनिया पत्ती। ये बिल्कुल बाज़ार वाला डोसा आपका घर पे तैयार है, क्रिस्पी एंड टेस्टी।
ये
आप इस तरह से रैप कर ले। मैं एक और डोसे बनाकर दिखा दे रही हूँ।
अब चूँकि तवा बिल्कुल एकदम गर्म है तो यहाँ पे फ्लेम को कम कर लें और पानी का छिड़काव करते हुए टेम्परेचर को मेंटेन कर लें और इस तरह से पोंछ लें, है ना। अब ये बीच में सेंटर में इस तरह एक कलछी से डालते हुए राउंड राउंड इस तरह से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसे फैला लें और यहाँ पे फ्लेम को आप तेज़ भी कर दें, है ना। देखिए कितना अच्छा पैटर्न बन गया है ना, सर्कुलर पैटर्न। ये बिल्कुल जालीदार, देखिए इस तरह से डोसा, इट मीन्स ये बिल्कुल परफेक्ट डोसा बनकर तैयार होने वाला है, एकदम राउंड राउंड। अब ऊपर से थोड़ा सा ये चला गया ऑयल जो कि डोसे को और क्रिस्पी कर देगा। आप अगर सही अमाउंट में, सही रेशियो में अगर चावल और दाल की क्वांटिटी ले, वाह देखिए कितना सुंदर बन गया है। तो आपका डोसा बिल्कुल इस तरह से क्रिस्पी एंड टेस्टी बाज़ार जैसा बनेगा, है ना। जब ये नीचे से थोड़ा सा गोल्डन हो जाए तो जो भी फिलिंग्स आपने बनाया है आलू का वो डाल लें और पनीर अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो अवॉइड करें, बट पनीर डालने से थोड़ा सा और ज़्यादा टेस्टी हो बन जाता है। और पनीर, प्याज हो गया एंड धनिया पत्ती, इस तरह से इस
फील कर लें। बहुत ही टेस्टी बनेगा, आप इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें, है ना friends.
तो देखिए friends, ये मेरा डोसा, सांभर और उसके साथ ही मूंगफली एंड चने दाल की चटनी बिल्कुल रेडी है सर्व होने के लिए। टेस्टी टेस्टी ये डोसा आप घर पे ही बाज़ार जैसा क्रिस्पी डोसा बना सकते हो और इसके साथ ही ये टेस्टी सांभर। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी सांभर एंड डोसा का अच्छा लगा तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर दें। और हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Okay then, thanks for watching, bye bye.